अगर रेल की पटरी पर हाई वोल्टेज करंट का तार गिर जाए तो क्या करंट पूरे देश में फैल जाएगा? शायद मेरे हिसाब से नहीं। आपको क्या लगता है? भारतीय रेलवे दुनिया का सबसे बड़ा नेटवर्क है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रेलवे की पटरियां पूरे देश में बिछी हुई हैं और सभी पटरियां एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। आज का हमारा वीडियो बड़ा ही दिलचस्प है। आज हम आपको बताने वाले हैं कि अगर हाई वोल्टेज वाला करंट का तार यदि रेल की पटरियों पर गिर जाए तो क्या करंट पूरे देश की पटरियों में दौड़ जाएगा? कभी न कभी तो यह सवाल आपके दिमाग में भी ज़रूर आया होगा। तो आज हम आप सभी के इसी सवाल का जवाब लेकर आए हैं। शायद आपका मानना हो कि हाँ, यह करंट तो पूरे देश में फैलेगा ही, क्योंकि सभी पटरियां एक दूसरे से जुड़ी होती हैं। लेकिन हम आपको बता दें कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर रेल की पटरियों पर करंट का तार गिर जाए तो यह करंट ज़्यादा दूर नहीं फैलेगा, क्योंकि रेल की पटरियां ज़मीन के साथ जुड़ी होती हैं। अगर अपने रेल की पटरियों को ध्यान से देखा है तो आपको पता होगा कि थोड़ी थोड़ी दूरी पर ट्रैक को बांधने वाली धातु की छड़ी ज़मीन के अंदर तक गड़ी होती है। आपको यह बात तो पता ही होगी कि अर्थिंग करंट को ज़मीन के अंदर भेज देता है। अगर रेल की पटरी पर करंट का तार गिर जाए तो सारा करंट ज़मीन के अंदर चला जाएगा। हालांकि अगर रेल की पटरी पर बहुत ज़्यादा वोल्टेज का तार गिर गया तो यह रेल की पटरी को पिघला भी सकता है। ऐसा ही कुछ हुआ था गोरखपुर के कुसुम्ही railway station के पास, जब रेल की पटरी पर 25,000 वोल्ट का तार गिर गया था और उसके गिरने से पटरी का कुछ हिस्सा पिघल गया था। लेकिन छोटे मोटे करंट से ऐसा कुछ भी नहीं होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और ऐसी ही और वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।